So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 13 September के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी September 2023 में South Asian Football Federation under 16 championship को किसने जीता? तो आंसर होगा भारत ने। यहां हम बात कर रहे हैं South Asian Football Federation under 16 championship की, और ये हुई कहां पे? ये भूटान में हुई है। इस बार ये इसका आठवां संस्करण है जिसको जीत लिया है भारत ने। भारत ने किसे हराया? इसमें भारत ने बांग्लादेश को हराया है और ये पांचवी बार है जब भारत ने ये चैंपियनशिप जीती है। और फुटबॉल की बात है तो दो तीन पॉइंट आप जरूर याद रखना, जैसे कि अभी जो डुरंड कप हुआ था, 132वां संस्करण था, जो कि कहां हुआ था? कोलकाता में, और इसको मोहन बागान ने जीत लिया ईस्ट बंगाल को हरा करके। और सिंपल सा प्रश्न तो यही बन जाएगा कि डुरंड कप का संबंध किससे है? तो फुटबॉल से है। इसी तरह से अभी 76 नंबर की संतोष ट्रॉफी भी हुई थी, तो संतोष ट्रॉफी का संबंध भी फुटबॉल से है, ये भी याद रखना। कर्नाटक ने जीत लिया मेघालय को हरा करके। इसके अलावा अभी इंटर कॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप का आयोजन हुआ था, कहां पे? भुवनेश्वर में, और इसको भारत ने जीत लिया लेबनान को हरा करके। ये प्रश्न अभी किसी एग्जाम में पूछा भी गया था। और ये 2023 में जो अभी फीफा अंडर 20 वर्ल्ड कप हुआ था, ये अर्जेंटीना में हुआ था। आपको याद होगा ये पहले इंडोनेशिया में होने वाला था, लेकिन फिर अर्जेंटीना में हुआ और इसको अभी उरुग्वे ने जीत लिया इटली को हरा करके। उसी तरह अभी 2023 का फीफा महिला विश्व कप, जो कि कहां पे हुआ था? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, जिसका मैस्कॉट तजुनी है, और इसको स्पेन ने जीत लिया इंग्लैंड को हरा के। और आपको याद होगा अभी फीफा मेंस वर्ल्ड कप 2022 के लास्ट में हुआ था, 22वां संस्करण था, कतर में हुआ था और इसका शुभंकर है लाइब। इसको अर्जेंटीना ने जीता फ्रांस को हरा करके। इसमें गोल्डन बॉल अवार्ड जीता लियोनेल मेसी ने, गोल्डन बूट अवार्ड जीता किलियन एम्बाप्पे और गोल्डन ग्लव अवार्ड जीता एमिलियानो मार्टिनेज ने। याद साथ में याद रखना कि जो अगली बार होंगे 2026 में ये फीफा मेंस वर्ल्ड कप, ये तीन देशों में होंगे, अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा में। उसके अलावा फुटबॉल से संबंधित कुछ कप्स एंड ट्रॉफीज हैं, जैसे कि रोवर्स कप हो गया, संतोष ट्रॉफी हो गया, सुब्रतो कप हो गया, डूरंड कप हो गया, आशुतोष कप हो गया, मर्डेका कप हो गया। तो अगर एग्जाम में इनमें से कोई आए तो आंसर फुटबॉल होगा। बाकी फुटबॉल की संस्था है, फुटबॉल को ऑर्गेनाइज कराने वाली बॉडी है फीफा। स्थापना होती है 1904 में, हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और प्रेसिडेंट है ज्ञान इन्फेनिटो। तो ये सारे important points related to football मैंने यहाँ पे आपको रिवाइज करा दिए, ध्यान रखना इनको। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में पावर पॉइंट बनाने वाले सॉफ्टवेयर डेवलपर का निधन हो गया, नाम बताइए। डेनिस ऑस्टिन। तो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के दो रचनाकारों में से एक थे डेनिस ऑस्टिन, जिनका भी 76 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। तो डेनिस ऑस्टिन ने रॉबर्ट गैस्किंस के साथ पावर पॉइंट बनाया था और इसे 1987 में लॉन्च किया था। तो डेनिस ऑस्टिन का नाम याद रखना। ये जो पावर पॉइंट में मैं स्लाइड बना करके लिए आपके लिए लेकर के आया हूं, ये इन्हीं की देन है, डेनिस ऑस्टिन। वैसे आप जानते हो अभी अडोब के सह संस्थापक जॉन वॉर्नेक का निधन हो गया। एक जॉन बी गुडएनफ आपको याद होगा, लिथियम आयन बैटरी के आविष्कारक थे, इनका भी निधन हो गया। और ये इंटेल के सह संस्थापक थे गॉर्डन मूर, इनका भी निधन हो गया। ये सारे इंपॉर्टेंट नाम है जो मैं एक साथ आपके लिए लेकर के आया हूं, तो ध्यान रखना इनको। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी September 2023 में आईसीआईसीआई बैंक के एमडी सीईओ के रूप में अभी किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा संदीप बख्शी को। तो अभी तक आईसीआईसीआई बैंक के एमडी सीईओ यही थे, संदीप बख्शी, और अभी इन्हीं को अगले तीन सालों के लिए फिर से नियुक्त कर दिया गया है।
ये 2018 में आईसीआईसीआई बैंक के एमडीसीओ बने थे। उन्होंने चंदा कोचर का स्थान लिया था तब तब से बने हुए हैं। देखो आईसीआईसीआई बैंक की बात करते हैं तो मुख्यालय मुंबई में है और इसकी टैगलाइन क्या होती है? हम है ना ख्याल आपका। बाकी अभी देवदत्त चंद, ये बैंक ऑफ बड़ौदा के एमडीसीओ बने थे। श्री कृष्ण हरिहर शर्मा, ये कर्नाटक बैंक के एमडीसीओ बने थे, लेकिन रजनीश कर्नाटक ये बैंक ऑफ इंडिया के एमडीसीओ बने थे। ये नाम भी ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी India Middle East Europe mega economic corridor में कौन सा देश शामिल नहीं है? तो आंसर होगा रशिया। तो अभी आपको याद है, नई दिल्ली में जी ट्वेंटी समिट हुई और वहीं पे India Middle East Europe economic corridor यानी कि भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे की स्थापना की गई। और इसमें कौन कौन से देश शामिल हुए? तो भारत, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब अमीरात, फ्रांस, जर्मनी, इटली, अमेरिका और यूरोपियन यूनियन भी है। अब ये है क्या? तो ये एक बुनियादी ढांचा विकास परियोजना है जिसका उद्देश्य है रेल और शिपिंग नेटवर्क, ऊर्जा केबल और डेटा लिंक के माध्यम से कनेक्टिविटी बढ़ाना। तो ये 6000 किलोमीटर लंबा होगा कॉरिडोर, जिसमें 3500 किलोमीटर समुद्री मार्ग होगा। और जब ये कॉरिडोर बनकर के तैयार हो जाएगा तो भारतीय सामान को यूरोप में पहुंचने में जितना समय अभी लगता है उससे लगभग आधा समय लगेगा। जब बिल्कुल एग्जैक्ट डेटा मैं आपको बताऊं तो 40% कम समय लगेगा। जैसे अभी 100 मिनट लग रहे हैं तो केवल फिर 60 मिनट ही लगेंगे। ये मैंने आपको समझाने के लिए बताया। और आप यूं भी कह सकते हो कि ये मुंबई से शुरू होने वाला जो ये कॉरिडोर है ये चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का विकल्प होगा। और जी ट्वेंटी की बैठक हुई थी अभी। जी ट्वेंटी की बात करें तो इसकी स्थापना होती है 1999 में और अभी तक इसमें 19 देश और एक यूरोपियन यूनियन शामिल था। लेकिन अब कौन शामिल हो गया इसमें? अफ्रीकन संघ, अफ्रीकन यूनियन इसमें शामिल हो गया। तो अब आप इसे क्या कहोगे? जी ट्वेंटी वन। ये जरूर याद रखना। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछ लेता हूं, इससे पता लगेगा कि आपको कितना याद है। अफ्रीकन यूनियन के अध्यक्ष का नाम आपको बताना है। मैंने आपको ट्रिक से भी याद करवाया था, तो बताओ। वैसे 2023 में अध्यक्षता जी ट्वेंटी की भारत कर रहा था, अगले अगले साल कौन कर रहा है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अब ब्राजील। पिछले साल किसने की थी? इंडोनेशिया ने। इस बार जब भारत इसकी अध्यक्षता कर रहा है तो थीम क्या थी? वसुधैव कुटुंबकम, यानी कि one earth one family one future. Bharat के शेरपा अमिताभ कांत। और इसके लोगों में एक फूल भी मैंने आपको बताया था, कमल का फूल है, हो सकता है पूछ ले। सात पंखुड़ियां हैं इसमें जो रिप्रेजेंट करती है सात महाद्वीपों को और संगीत के सात स्वरों को, तो ध्यान रखना। ये बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022 से कितने लोगों को सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा 12। तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022, इन्हें भारत में विज्ञान के लिए प्रतिष्ठित पुरस्कारों में से एक माना जाता है। और पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा हमेशा 26 September को होती है, जिस दिन सीएसआईआर का स्थापना दिवस होता है, लेकिन इस बार लेट हो गए। लेट मैं नहीं हुआ बताने में, वहीं से लेट डिक्लेयर किया गया। तो अभी याद रखना 2022 के लिए ये पुरस्कार दिए जाएंगे। पुरस्कार में 5 लाख रुपए दिए जाते हैं और इस बार 12 लोगों को, और ये 12 के 12 पुरुष हैं, इस बार महिलाएं नहीं हैं, पुरुष हैं। और मैंने सभी नामों की लिस्ट यहाँ पे लगा दी है किसको किस फील्ड में मिलेगा, ये भी आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। तो सारे नाम आपके सामने हैं, आप इनको आराम से रीड कर लेना। बाकी इन पुरस्कारों की अगर हम बात कर लें तो इन पुरस्कारों का नाम एस एस भटनागर के नाम पर रखा गया है, जो कौन थे? सीएसआईआर के पहले डायरेक्टर जनरल थे 1942 से लेकर 1954 तक। देखो सीएसआईआर की बात करें तो council of scientific and industrial research इसकी फुल फॉर्म हो गई।
और स्थापना 1942 में होती है। और अभी इसकी पहली महिला डायरेक्टर जनरल कौन बनी थी? नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। ये इसके डायरेक्टर जनरल है, याद रखना। अध्यक्ष की पूछोगे तो भारत के प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया है। तीन पॉइंट याद रखना, भारत के प्रधानमंत्री तीन जगह पे अध्यक्ष हैं। एक तो ये सीएसआईआर, एक नीति आयोग और एक अंतरराज्य परिषद यानी कि इंटर स्टेट काउंसिल। अच्छा, इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मैं आपको यहाँ पे रिवाइज कराऊंगा, जैसे कि अभी Mathrubhumi book of the year 2023 का खिताब जीता था डॉक्टर पेगी मोहन ने। राजा राम मोहन रॉय 2023 अवार्ड जीता था पत्रकार ए बी के प्रसाद ने। अभी प्रेसिडेंट कलर अवार्ड मिला था हरियाणा पुलिस को और एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का पुरस्कार मिला था सज्जन जिंदल को। अच्छा, चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड 2023 मिला था तपोवन को, असम का एनजीओ है। और मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता नंदिनी गुप्ता ने, ये राजस्थान के कोटा की है। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार मिला आशा भोसले को और ग्लोबल गोल्ड अवार्ड मिला था पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन को, ये आपकी महारत्न कंपनी बनी थी ग्यारहवें नंबर की। केरल शील्ड पुरस्कार 2023 मिला फातिमा असगर को और डॉक्टर बी आर अंबेडकर पुरस्कार 2023 मिला था अभी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। और डेली अगर आप लोग हमारे Current Affairs का लेक्चर पढ़ते होंगे तो आप नोट करोगे, अभी एक आध दिन पहले एक अवार्ड वाला प्रश्न आया था तो वहां पे जो अवार्ड्स मैंने आपको रिवाइज कराए थे वो शीट अलग थी और ये शीट अलग है। और आपने अगर मेरे शब्दों पर ध्यान दिया हो तो मैंने कहा था कि इस तरह से जब भी अवार्ड्स वाला प्रश्न आएगा तो अलग अलग शीट में आठ दस आठ दस अवार्ड्स के प्रश्न लेकर के आऊंगा। अभी 2023 में जितने भी आपने पढ़े होंगे और सारे मैं आपको रिवाइज करा दूंगा और बार बार ये शीट रिपीट होती रहेगी तो इस बहाने आपका रिविजन भी होता रहेगा। मतलब ओवरऑल मैं आपको भूलने नहीं दूंगा चीजें। बस डेली आपको Current Affairs की क्लास में बने रहना है। और रिवीजन से याद आया, मैंने आपकी रिवीजन वाली क्लास स्टार्ट कर दी है जिसमें हम जनवरी 2023 से मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs का रिवीजन कर रहे हैं। और जिन जिन स्टूडेंट ने वो क्लास देख ली है मुझे उसके बारे में बताने की जरूरत नहीं है कि वो क्लास आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर किसी ने वो क्लास नहीं देखी है तो उनको मैं बता रहा हूं कि एक बार वो क्लास जरूर देखना, फिर उसके बाद मेरे को बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यूं मान के चलो 10 से 15 मिनट की वो क्लास होगी जिसमें आपके लगभग 50 क्वेश्चन मैं आपको रिवाइज कराऊंगा Current Affairs के। कम समय में बहुत ज्यादा मिलेगा आपको वहां। बस इतना सा आपसे चाहूंगा कि सेशन अच्छा लगता है तो उसे अपने दोस्तों में आगे शेयर करने की जिम्मेदारी आपकी रहेगी, बाकी मेहनत करने की जिम्मेदारी मेरी है। तो अभी बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ कि वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा बेलग्रेड में। तो बात कर रहे हैं वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 की, जिसका आयोजन हुआ 16 से लेके 24 सितंबर तक। कहां पे? सर्बिया की कैपिटल बेलग्रेड में। अब इसमें कौन विजेता रहा ये तो 24 सितंबर को हमें पता लगेगा, फिर मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सर्बिया से मुझे एक खिलाड़ी जरूर याद आ रहे हैं, एक टेनिस प्लेयर है सर्बिया के, मैं बात कर रहा हूं नोवाक जोकोविच की। अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। देखो साल में 4 ग्रैंड स्लैम होते हैं जिसमें 3 ग्रैंड स्लैम के खिताब इन्होंने जीते हैं, एक इन्होंने नहीं जीता। तो वही आपसे पूछ रहा हूं कि वो कौन सा ग्रैंड स्लैम खिताब है जो इन्होंने नहीं जीता, और इन्होंने नहीं जीता तो फिर किसने जीता है, ये मैं आपको बता चुका हूं। अभी आप बताओ, हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय जैव ईंधन गठबंधन का नेतृत्व करेगा? तो आंसर होगा भारत। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जी ट्वेंटी समिट के दौरान वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन की घोषणा की है।
और इस गठबंधन में 19 देश और 12 अंतर्राष्ट्रीय संगठन शामिल हैं, जिसका उद्देश्य है जैव ईंधन को अपनाने को बढ़ावा देना, या आप यूँ कह सकते हो कि कम उत्सर्जन वाले ऊर्जा स्रोत की मांग को बढ़ावा देना। और भारत ने ऊर्जा सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए अपने केंद्रीय बजट में 350 बिलियन रुपए निर्धारित किए हैं। अच्छा, भारत इस बार बड़ा चर्चा में है, बड़ा न्यूज में है। कैसे? अभी देखो ना, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के पास है। इस बार शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की अध्यक्षता भारत कर रहा है। वासेनार एग्रीमेंट का हेड बनाया गया भारत को। अभी मेंस हॉकी वर्ल्ड कप इसको होस्ट किया भारत ने। वुमेन्स बॉक्सिंग चैंपियनशिप को होस्ट कर रहा है भारत। अभी आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप हो रहे हैं भारत में। और अगले साल 2024 में क्वाड समिट को होस्ट कर रहा है भारत। और अभी मिस वर्ल्ड 2023 का आयोजन ये भी होगा भारत में, 71 नंबर का, कहाँ पे होगा? कश्मीर में। और अभी दिसंबर 2023 में जो भारत है ये अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति की इक्यासीवीं पूर्ण बैठक की मेजबानी भी कर रहा है। और अभी हमने पढ़ा था कि साउथ एशिया का पहला centre for species survival Bharat में स्थापित होगा। और संयुक्त राष्ट्र के बासठवें सामाजिक विकास आयोग की अध्यक्षता और इसके अध्यक्ष बनाई गई है रुचिरा कंबोज। ये कौन है? यूनाइटेड नेशन में भारत की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है। और अभी भारत आर्टेमिस मिशन समझौते का सत्ताईसवां सदस्य बना था। उसके अलावा अभी 2023 में ही खाद्य सुरक्षा नियामकों के वैश्विक शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी भी की थी भारत ने। और भारत ने अभी पारंपरिक दवाओं पर आसियान देशों के सम्मेलन की मेजबानी की थी। तो इन सब कारण से भारत अभी न्यूज में था, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में टाटा स्टील लिमिटेड के एमडीसीओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा टीवी नरेंद्रन को। तो अभी टाटा स्टील लिमिटेड के एमडीसीओ यही है टीवी नरेंद्रन, लेकिन अभी फिर से उन्हें अगले पांच सालों के लिए नियुक्त कर दिया गया। वैसे टाटा मोटर के एमडीसीओ बनाए गए थे अभी राजेश कन्नन, टीसीएस के सीईओ अभी बने थे के कृतिवासन और टाटा पावर के एमडीसीओ बनाए गए थे प्रवीर सिन्हा। और टाटा की बात हुए और रतन टाटा जी का नाम ना ऐसा नहीं हो सकता। अभी रतन टाटा जी को आपको याद होगा पहला उद्योग रत्न अवार्ड मिला था, किसने दिया था? महाराष्ट्र सरकार ने। वैसे अभी ऑस्ट्रेलिया का हाईएस्ट सिविल ऑनर उनको मिला था जिसे कहते हैं ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया। तो ध्यान रखना ये सारे पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ, अभी हाल ही में राष्ट्रीय वन शहीद दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 सितंबर को। तो हर साल 11 सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस यानी कि नेशनल फॉरेस्ट मार्टियर्स डे के रूप में मनाया जाता है। तो उन लोगों को श्रद्धांजलि देने के लिए यह दिन मनाया जाता है जिन्होंने पूरे भारत में वन्य जीवों और जंगलों की रक्षा के लिए अपनी जान न्यौछावर कर दी। और सिंपल एक शहीद दिवस आपको जरूर याद आएगा जो हम साल में दो बार मनाते हैं। एक तो महात्मा गांधी जी की याद में मनाते हैं तीस जनवरी को, और एक और शहीद दिवस होता है जो हम तेईस मार्च को मनाते हैं, जो अमर शहीदों के बलिदानों की याद में मनाया जाता है। लेकिन एक विश्व वन दिवस भी होता है, वो हम 21 मार्च को मनाते हैं, ये भी ध्यान रख लेना। और देखो जब भी डे वाला प्रश्न आ रहा है, हर बार सितंबर के सारे इंपॉर्टेंट डेज में आपको रिवाइज करा रहा हूं, लेकिन आज मैं आपको रिवाइज नहीं कराऊंगा। आज मैं कहूंगा कि आप खुद से रिकॉल कर रहे हैं, कमेंट बॉक्स में टाइप करें कि सितंबर के कौन कौन से डेज आपको याद है। हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी सितंबर 2023 में फीबा विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा जर्मनी। फीबा यानी कि इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन। तो फीबा विश्व कप 2023 अभी हुआ, ये इस बार इसका 19वां संस्करण है जिसको जीत लिया जर्मनी ने। जर्मनी ने पहली बार ये टाइटल जीता है। किसको हराया? सर्बिया को हराया। अभी 25 अगस्त से लेके ये 10 सितंबर तक आयोजन हुआ इसका।
अब आप पूछोगे कहाँ पे हुआ तो मैं आपको बता दूं कि इतिहास में पहली बार ये कई देशों में आयोजन हुआ इसका, कई देशों ने इसको होस्ट किया, जैसे कि फिलीपींस, जापान और इंडोनेशिया, यहाँ पे ये आयोजन हुआ इसका। लेकिन आयोजन कहाँ पे हुआ ये आपसे नहीं पूछेंगे, आपसे पूछेंगे इसको जीता किसने या इसमें उपविजेता कौन रहा। जर्मनी जीता सर्बिया को हरा करके। जर्मनी से याद आएगा अभी जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था अभी भारत के उड़ीसा में, उसको जर्मनी ने ही जीता था और किसे हराया था? बेल्जियम को हराया था, ये ध्यान रखना। तो पहला प्रश्न पूछा था यूएस ओपन में मेंस सिंगल टाइटल जीत लिया नोवाक जोकोविच ने। फिर पूछा पुणे में नेत्र विज्ञान के लिए डॉक्टर ए एम गोखले पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा संजय कुमार मिश्रा। फिर पूछा टेनिस में अभी यूएस ओपन का जो ये वुमेन सिंगल टाइटल है किसने जीता? कोको गॉफ, अमेरिका नहीं। फिर पूछा बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन विश्व का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई क्षेत्र का बना रहा है? लद्दाख। फिर पूछा बैडमिंटन में इंडोनेशिया मास्टर सुपर हंड्रेड पुरुष एकल का खिताब जीता किरण जॉर्ज। फिर पूछा हिमालय दिवस मनाया अभी 9 सितंबर को। फिर पूछा बंगस वैली फेस्टिवल मनाया गया जम्मू कश्मीर में। फिर पूछा अभी किस राज्य ने मॉब लिंचिंग पीड़ित मुआवजा योजना 2023 को मंजूरी दी, तो आंसर होगा मध्य प्रदेश। फिर पूछा September 2023 में तीरंदाजी विश्व कप 2023 का आयोजन कहां पे किया गया? मैक्सिको। फिर पूछा इंडियन ग्रैंड प्री फाइव के विजेता कौन है, तो आंसर होगा किशोर जेना। अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था महाराष्ट्र के किस जिले में भारत के पहले कार्बन तटस्थ गांव का विकास हो रहा है, तो आंसर होगा ठाणे। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।